हेलो नमस्कार student, welcome to innovationstudy channel. आप सभी का यहाँ पे स्वागत करते हैं। आज अपन शुरू करने जा रहे हैं छः नंबर model paper. इससे पहले हमने पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा model paper कंप्लीट कर लिया है। अगर वो क्लासें आपने नहीं देखी है तो इस क्लास के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप प्रत्येक क्लास को देख सकते हैं। और अगर आपको इसकी फ्री में पीडीएफ डाउनलोड करनी है तो Telegram channel का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहां से जाके innovationstudy के नाम से Telegram channel है, उस पे जाके Telegram channel को ज्वाइन करके आप फ्री में पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और इसके साथ साथ आपकी एक्सेलेंट की भी डेस्क वर्क अभी आ गई है, उसकी भी पीडीएफ डाल देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, तो उनकी भी फ्री में आपको डेस्क वर्क की पीडीएफ मिल जाएगी एक्सेलेंट की। और संजीव की साइंस की संजीव डेस्क वर्क चल रही है और साथ साथ में मैथ की मैंने कंप्लीट ही करवा दी है संजीव डेस्क वर्क, अब एक्सेलेंट की शुरू करेंगे। और यहाँ पे आपकी एसएसटी की चल रही है, सभी क्लासों को ज्वाइन करें, लाइक करें, शेयर करें। कम से कम एग्जाम से पहले दो या तीन बार कम से कम देखें, जरूर देखें। अगर इजी लगता है तो भी देखें, क्योंकि यहीं से क्वेश्चन बनते हैं। और थोड़ा सा इजी क्वेश्चन अगर आप पढ़ के जाते हैं तो पता नहीं लगभग पचास परसेंट पेपर ईजी आता है और पचास परसेंट पेपर थोड़ा सा लेवल का आता है। तो ये मत समझे कि इजी क्वेश्चन है इसको छोड़ देंगे, तो वहाँ पे जाके वो हार्ड बन जाएगा। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो पास में बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें, ताकि प्रत्येक क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और थोड़ी सी क्लासों को शेयर करने में थोड़ी सहायता करें और क्लास को लाइक जरूर करें। चलेगा, आज की क्लास शुरू करते हैं। आज की क्लास का पहला प्रश्न ये है कि ब्रिटेन की सरकार ने किसके दबाव में कॉर्न लॉ को समाप्त किया था? तो इसका right answer option number B हो जाएगा, उद्योगपतियों या शहरी निवासियों के दबाव में आकर क्या है ब्रिटेन की सरकार ने कॉर्न लॉ को क्या कर दिया, समाप्त कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सन 1930 में दलित वर्ग एसोसिएशन की स्थापना की। तो सेकंड नंबर का right answer option number A हो जाएगा, डॉक्टर अंबेडकर ने की थी। सन 1930 में दलित वर्ग एसोसिएशन की स्थापना डॉक्टर अंबेडकर ने की थी, ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। भारत का पहला लोहा एवं इस्पात संयंत्र कहाँ स्थापित हुआ? तो तीन नंबर का right answer option number B हो जाएगा, जमशेदपुर में हुआ। नेक्स्ट है, भारत में सबसे पहले प्रिंटिंग प्रेस कहाँ आया? तो भारत में सबसे पहले प्रिंटिंग प्रेस है ऑप्शन नंबर सी, गोवा में आया था और पुर्तगाली लेके आए थे, ठीक है। नेक्स्ट है पांच नंबर क्वेश्चन, भारत का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल है बत्तीस सतासी दो सौ तिरसठ है, यानी इसमें बत्तीस सतासी दो सौ तिरसठ का कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा? बत्तीस दशमलव आठ, बत्तीस दशमलव आठ लाख वर्ग किलोमीटर है भारत का भौगोलिक क्षेत्रफल।
प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब हुई थी? प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब हुई थी? छह नंबर का right answer option number B हो जाएगा, सन उन्नीस सौ तिहत्तर में हुई थी। नेक्स्ट है, गुड़ एवं खांडसारी के उत्पादन में विश्व में प्रथम स्थान पे कौन है? गुड़ एवं खांडसारी के उत्पादन में विश्व में प्रथम स्थान पे कौन है? सात नंबर का right answer option number B हो जाएगा, भारत है भैया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वर्णिम चतुर्भुज महाराजमार्ग का उद्देश्य क्या है? स्वर्णिम चतुर्भुज महाराजमार्ग का उद्देश्य बताना है। क्वेश्चन नंबर आठ का right answer option number C हो जाएगा, भारत के मेगा सिटीज के मध्य की दूरी एवं परिवहन समय न्यूनतम करना। भारत के मेगा सिटीज के मेगा सिटीज के मध्य की जो दूरी है उसको न्यूनतम करना, कम करना और उसके बीच में जो परिवहन समय लगता है उसको कम करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रीलंका में गृह युद्ध कब आ, समाप्त हुआ था या श्रीलंका में गृह युद्ध का अंत कब हुआ था? तो इसमें ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा, नौवे का ऑप्शन नंबर सी 2009 में समाप्त हुआ था गृह युद्ध। नेक्स्ट है दस नंबर क्वेश्चन, केंद्र व राज्य के मध्य विधायी अधिकारों को कितने हिस्सों में बांटा गया है? तो ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा, तीन हिस्सों में बांटा गया है दसवें का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में राज्यों की विधानसभाओं में महिलाओं का प्रतिनिधित्व प्रतिनिधित्व है, तो लगभग पांच प्रतिशत प्रतिनिधित्व है भारत में राज्य की विधानसभाओं में महिलाओं का प्रतिनिधित्व लगभग पांच परसेंट है। चीन में शासन करने वाली अकेली पार्टी का नाम क्या है? कम्युनिस्ट पार्टी है। ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा बारहवीं का। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन लोगों की बेरोजगारी जिनके पास कोई रोजगार नहीं है और बेकार बैठे हुए हैं कहलाती है, कौन सी बेरोजगारी कहलाती है? तेरह नंबर का ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा, खुली बेरोजगारी कहलाती है। निम्न में से कौन सा कथन या कौन सा कथन सही है इसमें से, या सही कथन बताइए। तो चौदह नंबर का right answer option number B हो जाएगा, अनौपचारिक क्षेत्र में ऋणदाता प्राय अधिक ब्याज वसूल करते हैं। अनौपचारिक क्षेत्र में ऋणदाता है वो प्राय अधिक ब्याज वसूल करते हैं, ये ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस कारण से ईस्ट इंडिया कंपनी भारत की ओर आकर्षित हुई थी वह कौन सा कारण था? तो इसका right answer option number D right हो जाएगा, व्यापारिक हित के लिए। व्यापारिक हित के लिए क्या है, जो ईस्ट इंडिया कंपनी है वो भारत की तरफ आकर्षित हुई थी। तो पहला क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो चुका है, इसके बाद में दूसरा क्वेश्चन शुरू करने जा रहे हैं। अब देखिएगा दो नंबर क्वेश्चन में रिक्त स्थानों की हमें पूर्ति करनी है। तो इसका क्वेश्चन हो जाएगा पहला, 19वीं सदी के अंत में निर्माता अपने उत्पादों को बेचने के लिए खालिस्तान छपवाने लगे थे, तो यहाँ पे आ जाएगा कैलेंडर, कैलेंडर छपवाने लगे थे। नेक्स्ट है दूसरा क्वेश्चन, यूरोप में विकसित, यूरोप में विकसित खालिस्तान, खालिस्तान की जगह आ जाएगा उपन्यास, उपन्यास नामक साहित्यिक विद्या जिंदगी की, विद्या जिंदगी के तजुर्बों और रिश्तों को देखने की जरूरतों को पूरा करने में सक्षम थी। ठीक है, नेक्स्ट है, किसी देश की आय उस देश के सभी निवासियों की आय है, सभी निवासियों, सभी निवासियों की आय है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में दे रखा है, एक साथ बहुत सारे देशों में व्यवसाय करने वाली कंपनियों को खालिस्तान निगम कहा जाता है, तो बहुराष्ट्रीय, बहुराष्ट्रीय कंपनियां कहा जाता है या बहुराष्ट्रीय निगम कहा जाता है, बहुराष्ट्रीय, बहुराष्ट्रीय निगम कहा जाता है। राजनीतिक दल किसी समाज की बुनियादी राजनीतिक खालिस्तान को दर्शाते हैं, तो विभाजन को दर्शाते हैं। पांचवें में आएगा विभाजन, राजनीतिक विभाजन को, विभाजन, विभाजन को दर्शाते हैं। नेक्स्ट है छह नंबर क्वेश्चन, वास्तविक जीवन में लोकतांत्रिक व्यवस्थाएं, लोकतांत्रिक व्यवस्थाएं आर्थिक, यहां पे क्या देगा, आर्थिक असमानताओं, आर्थिक असमानताओं को कम करने में ज्यादा सफल नहीं हो पाई। वास्तविक जीवन में लोकतांत्रिक व्यवस्थाएं आर्थिक असमानताओं को कम करने में ज्यादा सफल नहीं हो पाई। नेक्स्ट है, कौन सी नदी शोक नदी कही जाती है? तो दामोदर नदी है, दामोदर, दामोदर, दामोदर नदी है वो शोक की नदी कही जाती है। इज दैट क्लियर? सभी समझ गए। इसके बाद में तीसरा क्वेश्चन शुरू करते हैं। क्लास को लाइक करें, शेयर करें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। अब देखिएगा, अति लघुत्तरात्मक प्रश्न, निम्न प्रश्नों के उत्तर एक शब्द अथवा एक पंक्ति में दीजिए। पहला क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन में भाग लेने वाले किसानों की किन्हीं दो प्रमुख मांगों के नाम लिखने हैं आपको। तो इनकी जो प्रमुख मांगे थी, लगान में कमी और बेगार की समाप्ति, बेगार की समाप्ति और लगान में कमी, ये इनकी दो प्रमुख मांगे थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टेपलर से क्या अभिप्राय है? स्टेपलर से क्या अभिप्राय है? तो ये क्वेश्चन हो जाएगा, स्टेपलर्स उस व्यक्ति को कहते हैं, को कहते थे जो रेशों के हिसाब से ऊन को स्टेपल करता है या छांटता है। ये क्वेश्चन हमने लगभग शायद मुझे लगता है कि पहले या दूसरे मॉडल पेपर में भी पढ़ा था कि स्टेपलर किसे कहते हैं। तो स्टेपलर उस व्यक्ति को कहा करते थे जो रेशे के हिसाब से ऊन को स्टेपल करता है या बांटता है या उसका विभाजन करता है या छांटता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुनकरों ने कपड़े, बुनकरों ने कपड़ों का उत्पादन बढ़ाने के लिए क्या उपाय किया?
तो बुनकरों ने कपड़ों का उत्पादन बढ़ाने के लिए फ्लाइस्टल वाले करघों का प्रयोग करना शुरू कर दिया था। बुनकरों ने कपड़ों का उत्पादन बढ़ाने के लिए फ्लाइस्टल वाले करघों का प्रयोग करना शुरू कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है चार नंबर क्वेश्चन, सत्ता के ऊर्ध्वाधर वितरण से क्या आशय है? सत्ता के ऊर्ध्वाधर वितरण से क्या आशय है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये चार नंबर, जब सरकार के बीच विभिन्न स्तरों पर सत्ता का बंटवारा होता है तो उसे सत्ता का ऊर्ध्वाधर वितरण कहते हैं। जब सरकार के बीच विभिन्न स्तरों पर सत्ता का बंटवारा होता है तो उसे सत्ता का ऊर्ध्वाधर वितरण कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नारीवाद का क्या अर्थ है? नारीवाद का अर्थ क्या है ये आपको बताना है। तो नारीवाद एक विचार है जो यह कहता है कि स्त्रियों को भी समाज में वही स्थिति प्राप्त हो जो पुरुषों को। नारीवाद एक विचार है और जो यह व्यक्त करता है या यह कहता है कि स्त्रियों की समाज में वही स्थिति हो जो पुरुषों की है, यानी स्त्रियों की स्थिति को सुधारने का विचार है ये नारीवाद। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। लोकतंत्र में राजनीतिक दल की क्या आवश्यकता है? लोकतंत्र में जो राजनीतिक दल होते हैं उसकी क्यों आवश्यकता पड़ती है, क्या आवश्यकता है, इसके बारे में आपको बताना है। लोकतंत्र में जवाबदेही एवं उत्तरदायी सरकार हेतु राजनीतिक दलों की आवश्यकता है। राजनीतिक दलों की क्या है आवश्यकता है, यानी लोकतंत्र में जवाबदेही और उत्तरदायी सरकार हेतु राजनीतिक दलों की आवश्यकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है, मध्यवर्ती वस्तुएं किसे कहा जाता है या किन्हें कहा जाता है? मध्यवर्ती जो वस्तुएं हैं वो किसको कहा जाता है? मध्यवर्ती वस्तुएं वे वस्तुएं होती है जिस जिन्हें अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन में इस्तेमाल किया जाता है। मध्यवर्ती वस्तुएं वे होती है जिन्हें अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन में इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको दे रखा है, ऊपर निकाल लेता हूं मैं, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना क्यों की गई थी, इसके बारे में आपको जानकारी देनी है। तो सदस्य देशों के बीच, सदस्य देशों के बीच व्यापार करने के लिए ही विश्व व्यापार संगठन की स्थापना की गई थी। सदस्य देशों के बीच व्यापार करने के लिए ही विश्व व्यापार संगठन की स्थापना की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। भारत में जैव विविधता को कम करने वाले दो कारक बताइए, कौन से दो कारक है ये आपको बताना है। तो वन्य जीवों के आवास का विनाश, जंगली जानवरों को मारना व आखेटन, पर्यावरणीय प्रदूषण, ये इसके हैं। देखो क्या है, वन्य जीवों के आव, वन्य जीवों के आवास का विनाश, जंगली जानवरों को मारना व आखेट, पर्यावरणीय प्रदूषण। ये क्या था? भारत के जैव विविधता को कम करने के करने वाले दो कारण बताने थे आपको। नेक्स्ट है, उपभोक्ता उद्योग से क्या अभिप्राय है? उपभोक्ता उद्योग से क्या अभिप्राय है? दसवें का आपको राइट आंसर देना है। वे उद्योग जो कि उत्पादन उपभोक्ताओं के सीधे उपयोग के लिए करते हैं उपभोक्ता उद्योग कहलाते हैं। यानी वे उद्योग जो कि उत्पादन उपभोक्ताओं के सीधे उपयोग के लिए करते हैं उपभोक्ता उद्योग कहलाते हैं। नेक्स्ट चार नंबर क्वेश्चन आ जाता है। अब प्रत्येक प्रश्न का उत्तर आपको लगभग 50 शब्दों में देना है और दो नंबर का क्वेश्चन है। जलियांवाला बाग हत्याकांड पे आपको टिप्पणी लिखनी है। तो जलियांवाला बाग हत्याकांड आप जानते हैं अमृतसर में है। जलियांवाला बाग की दुर्घटना अमृतसर में 13 अप्रैल सन 1919 ईस्वी में बैसाखी वाले दिन हुई। इस दिन अमृतसर की जनता जलियांवाला बाग में एक सभा कर रही थी। जनरल डायर ने बिना किसी चेतावनी के इस शांतिपूर्ण सभा पर गोली चलाने का आदेश दे दिया। इससे सैकड़ों निर्दोष व्यक्तियों की जान चली गई और सैकड़ों घायल हो गए थे। ठीक है, एक सभा कर रहे थे वहां के लोग और जनरल डायर ने बिना चेतावनी दिए उन पे गोली चलाने का आदेश दे, दे दिया, जिससे कि निर्दोष निर्दोष व्यक्ति घायल हो गए थे और सैकड़ों लोग मर भी मर भी गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुद्रित पुस्तकों के बारे में लोगों ने लोगों के क्या डर थे? मुद्रित पुस्तकों के बारे में लोगों के क्या डर थे, इसके बारे में आपको बताना है। तो मुद्रित पुस्तकें के बारे में लोगों के निम्न डर थे। उन्हें यह आशंका थी कि छपी हुई पुस्तकों का आम लोगों के मस्तिष्क पर बुरा प्रभाव पड़ेगा। उन्हें यह भय था कि इनसे लोगों में बागी और अधार्मिक विचार विकसित करने होंगे। क्या थे भी? उन्हें यह आशंका थी कि छपी हुई पुस्तकों का आम लोगों के मस्तिष्क पर बुरा प्रभाव पड़ेगा। उन्हें यह भय था कि उससे लोगों में बागी और अधार्मिक विचार विकसित होने लगेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेल्जियम अपनी जातीय समस्याओं को किस प्रकार हल कर सका, दो प्रयास बताइए।
तो बेल्जियम ने अपनी जातीय समस्याओं को निम्नलिखित प्रयासों से हल किया। संविधान में इस बात का स्पष्ट प्रावधान किया गया कि केंद्रीय सरकार में डच और फ्रेंच भाषी मंत्रियों की संख्या समान रहेगी। इस प्रकार किसी एक समुदाय के लोगों में एक तरफा फैसला नहीं कर सकते। केंद्र सरकार की अनेक शक्तियां राज्य सरकारों सुपर्द की गई, राज्य सरकारों को सुपर्द की गई, अर्थात शक्ति का विकेंद्रीकरण किया गया। समझ रहे हैं? इस प्रकार से उन्होंने अपनी समस्या को हल कर लिया। नेक्स्ट है सात नंबर क्वेश्चन, भारतीय राजनीति में जातिवाद की प्रमुख समस्याओं का उल्लेख कीजिए। तो भारतीय राजनीति में जातिवाद, भारतीय राजनीति में जातिवाद की प्रमुख समस्याएं निम्नलिखित हैं। सिर्फ जातिगत पहचान पर आधारित राजनीतिक लोकतंत्र के लिए शुभ नहीं होती। इससे अक्सर गरीब, विकास, भ्रष्टाचार जैसे ज्यादा बड़े मुद्दों से लोगों का ध्यान भी भटकता है। कई बार जातिवाद तनाव, टकराव और हिंसा को भी बढ़ावा देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में बहुदलीय व्यवस्था क्यों है? भारत में बहुदलीय व्यवस्था क्यों है? तो हर देश अपनी विशेष परिस्थितियों के अनुरूप दलीय व्यवस्था विकसित करता है। भारत की सामाजिक और भौगोलिक विविधताओं को समेट पाने में दो तीन पार्टियां असक्षम है, असक्षम है, इसलिए यहाँ बहुदलीय व्यवस्था विकसित हुई है, इसलिए बहुदलीय व्यवस्था विकसित हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नौ नंबर दे रखा है, स्पष्ट कीजिए कि लोकतंत्र एक वैध शासन व्यवस्था है। स्पष्ट कीजिए कि लोकतंत्र एक वैध शासन व्यवस्था है, ये आपको स्पष्ट करना है। नौ नंबर क्वेश्चन है, वैध शासन से आशय उन शासन व्यवस्था से है जो आ, से है जिसे जनता ने स्वीकार कर लिया हो। चूंकि लोकतंत्र जनप्रतिनिधियों की शासन व्यवस्था है, वह लोगों की अपनी शासन व्यवस्था है, अतः इसके पीछे जनता की स्वाभाविक सहमति निहित है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। विभिन्न देशों एवं राज्यों की तुलना में राज्यों की तुलना किस आधार पर की जाती है? विभिन्न देशों या राज्यों की तुलना किस आधार पर की जाती है, ये आपको बताना है दसवीं का। विभिन्न देशों या राज्यों की कुछ विशिष्टताओं के आधार पर तुलना की जाती है। देशों की तुलना के लिए उसकी आय सबसे महत्वपूर्ण विशेषता मानी जाती है तथा प्रति व्यक्ति आय के आधार पर तुलना अधिक बेहतर मानी जाती है।
नेक्स्ट है ग्यारह नंबर क्वेश्चन, बहुराष्ट्रीय कंपनी की कोई दो विशेषताएं बतानी है आपको। बहुराष्ट्रीय कंपनी की कोई दो विशेषता। बहुराष्ट्रीय कंपनियों का मुख्य उद्देश्य अपने व्यापार का अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विस्तार कर अधिक से अधिक लाभ कमाना होता है। बहुराष्ट्रीय कंपनियां उन देशों में अपने उत्पादन के लिए कारखाने स्थापित करती है जहां उसे सस्ता श्रम व अन्य संसाधन मिल सके। ठीक है, बहुराष्ट्रीय कंपनियां उन देशों में अपने उत्पादन के लिए कारखाने स्थापित करती है जहां उसे सस्ता श्रम एवं अन्य संसाधन मिल सके। तो यही बात होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुरक्षा के अधिकार को स्पष्ट कीजिए। सुरक्षा के अधिकार को आपको स्पष्ट करना है। तो विभिन्न नहीं, कौन सा क्वेश्चन है, बारहवां, सुरक्षा के अधिकार को स्पष्ट कीजिए। विभिन्न विद्युत उपकरणों विभिन्न विद्युत उपकरणों तथा अन्य वस्तुओं में कोई भी निर्माण संबंधी या अन्य खराबी पाई जाती है तो उपभोक्ता के पास इन घातक खतरों के विरुद्ध संरक्षण का अधिकार प्राप्त है। यही सुरक्षा का अधिकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तेरह नंबर क्वेश्चन में आपको दे रखा है, एजेंडा 21 के दो मुख्य उद्देश्य बताइए, या मुख्य उद्देश्य क्या है ये आपको बताना है। तो ये है एजेंडा 21 के मुख्य उद्देश्य ये है, भूमंडलीय, क्या है भी, भूमंडलीय सतत पोषणीय विकास हासिल करना। नेक्स्ट है समान हितों, पारंपरिक आवश्यकताओं एवं सम्मिलित जिम्मेदारियों के अनुसार विश्व सहयोग के द्वारा पर्यावरणीय क्षति, गरीबी और रोगों को या रोगों से निपटना, गरीबी और रोगों से निपटना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, बहुउद्देशीय परियोजनाओं के कोई लाभ बताइए। बहुउद्देशीय परियोजनाओं के कोई दो लाभ बताने आपको। तो बहुउद्देशीय परियोजनाओं के दो लाभ निम्नलिखित हैं। इनसे खेती को निर्बाध गति से जलापूर्ति होने के समय फसलों की सिंचाई की होती है और कृषि उत्पादन बढ़ता है। कृषि उत्पादन बढ़ाने में किसानों की आय में भी क्या होती है, वृद्धि होती है। इनसे उद्योगों की ऊर्जा, इनसे है उद्योगों को ऊर्जा मिलती है, जिससे औद्योगिक उत्पादन भी क्या है, बढ़ जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है पंद्रह नंबर क्वेश्चन, किसी देश के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को उसका आर्थिक बैरोमीटर क्यों कहा जाता है? किसी देश के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को उसका आर्थिक बैरोमीटर क्यों कहा जाता है? तो लास्ट क्वेश्चन हो जाएगा, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार दो या दो से अधिक देशों के मध्य किया जाता है। इसके प्रमुख, इसके दो मुख्य घटक होते हैं, आयात एवं निर्यात। जिस देश के आयात निर्यात आयात की अपेक्षा अधिक या जितने अधिक होंगे उसे विदेशी मुद्रा भी उतनी ही अधिक प्राप्त होगी तथा देश के आर्थिक रूप से समृद्ध होता चला जाएगा। इसलिए अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को एक राष्ट्र का आर्थिक बैरोमीटर कहा जाता है, बैरोमीटर कहा जाता है। यानी निर्यात है वो आयात की अपेक्षा जितने अधिक होंगे। Is that clear? तो समझ गए होंगे आप। इस प्रकार से हमने ये छठा मॉडल पेपर है उसका सेक्शन नंबर ए और बी कंप्लीट कर लिया है। क्लास कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं, अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करना, इसमें कंजूसी मत करना। चलेगा आज की क्लास में इतना ही, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे कुछ नए के साथ। जय हिंद, जय भारत।